है फ्रेंड्स वेलकम टू हाश्रीम इंफो टेक चैनल आज के स्यूडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जियो फैबर में कैसे वाइफाई का नाम एडिट करते हैं कैसे चेंज करते हैं और कैसे password चेंज करते हैं आज के सुड़ें मताऊंगा दोस्तों अगर वीडियो पसना है तो प्लीज लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें चले दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको माईजियो आप में जाना पड़ेगा माईजियो आप में ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं गो टू टेलीकॉम सेक्शन टेलीकॉम सेक्शन में जाएं जैसे यहाँ पर जाएंगे आप नीचे आप देख सकते हैं एटोम हैं रिचार है माई डिवाइस वोडी जीयो तेर यहां पर आपको सिंपली क्या और मैं डिवाइस पर कििल्क करना एं आपको संपिल्क डिवाइस पर किलिक करने के बाद यहां पर नाम् पाशवाट भी चेंज कर सकते हैं इस तरह यहां पर देख सकते हैं आप 5G का नाम मैंने डिफरेंट रखा हुआ है और पाईजी का दोनौन डिफरेंट रखा है इसलिए रखना है दोस्तों कि पाईजी का जो रेंज है कम होता है और speed ज्यादा आती है और जो normal यहाँ पर दे सकते हैं आप यहाँ पर इसका range ज्यादा रहता है और speed कम रहती है इस तरह से आप दोनों का different नाम दे ताकि आपको मालम चल जाए कि 5G कुन सा है और normal कुन सा है बुलकर इस तरह से यहाँ पर edit name में जाके edit कर सकते हैं और यहाँ पर edit कर सकते हैं और change password भी कर सकते हैं इस तरह से आप अपना wifi का नाम change कर सकते हैं इसी तरह से दोस्तों आप अगर आपको wifi दूसरे कोई use कर रहे हैं उनको कैसी बॉलक करें यहाँ पर डिवाइस यहाँ पर दे सकते हैं मेरे पास एक PC को connect किया हुआ है और mobile से connect सकते हैं और password को भी change कर सकते हैं और कोई अगर other user वाइफा यूस कर रहे हैं उनको ब्लॉक भी कर सकते हैं अगर चोटा से वीडियो अगर पसन आया तो प्लीज दोस्तों लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेस्ट वीडियो लाइब करें